हेलो गेस वेलकम टू अगेन एटेक अबींदी यूटूब चनल एन मेरा राम है द्रुवीन सो गेस आज की इस ब्राण वीडियो में बात करेंगे कि बहुत सरे आइफोन विजर्स को इस तरह का एरोर में से सो हो रहा है not all contexts were deleted one or more of the contexts may be read only on iPhone and iPad iPhone and iPad users ने रिपोट किया है कि इस तरह का एरोर अपने iPhone के स्क्रिन पे सो हो रहा है तो कैसे fix करें सो गेस वीडियो को स्टार्ट करने से पेले आपने अभी तक मेरी चैनल को लाइक कमेट से सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिस लाइक कमेट से सब्सक्राइब कर दीजिए इस वीडियो को पूरे एंड तक देखना ताकि आपको easily solutions मिल पाए सबसे पहले 100% working solutions की बात करें तो delete contact from the WhatsApp कर लेना होगा बहुत सरे iPhone और iPad users अपने WhatsApp में open करने के बद न्यू कॉंटेब पे टेप करने के बद आप पूरे details डालके WhatsApp में से आप new contacts save कर लेते हो तब भी ए प्रोब्लम अपने iPhone या तो iPad की screen पे सो होता है इस issue को fix करने के लिए WhatsApp open करके आपको कोई भी contact select कर लेना होगा उसके उपर आपको top corner में screen दिख जाएगा उसके उपर टेप करके आपको edit में जाना होगा edit में जाके आप delete contact कर सकते हो easy ले contact delete करने के बद आपको इस तरह का error message अपने iPhone या तो iPad screen पे नहीं सो होगा So guys I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो अच्छा लगे तो please like, comment, share, subscribe आपके फ्रेंड को भी share कर देना ताकि MC amazing trick के बारे में आपके लिए वीडियो लाता रहू Thank you so much